नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताऊंगी आपको vat Savitri व्रत के बारे में, वट अमावस के बारे में, जो साल 2023 में 19 मई दिन शुक्रवार को मनाया जाने वाला है। यूपी बिहार की तरफ ये 19 मई 2023 दिन शुक्रवार को मनाया जाएगा। आज मैं बात करूंगी परिक्रमा के बारे में। जो परिक्रमा हम बरगद यानी वट वृक्ष की करते हैं, वो परिक्रमा की संख्या कितनी होनी चाहिए, इस विषय में मैं बात करूंगी। बहुत कंफ्यूजन रहता है, बहुत संदेह रहता है इस चीज़ को लेकर। कुछ लोग कहते हैं कि 5 लगानी चाहिए, 7 लगानी चाहिए, लेकिन मैं तथ्य के साथ आज आपको बताऊंगी कि कितनी परिक्रमा लगाई जाती हैं। कुल मिलाकर 13 परिक्रमा लगाई जाती हैं। वो इसलिए कि साल के महीने होते हैं 12, हर महीने के लिए एक परिक्रमा, एक फेरा, और एक फेरा जो हम लगाते हैं वो लगाते हैं हम अकाल मृत्यु से बचने के लिए। ये हम व्रत अपने पति की लंबी आयु के लिए करते हैं। जैसे कि सावित्री और सत्यवान की कथा सबने सुनी है। सावित्री सत्यवान को यमराज से बचा कर लेकर आई थी, तो अकाल मृत्यु की वजह से सत्यवान की मृत्यु निश्चित थी। तो जो एक फेरा हम लगाते हैं वो सिर्फ हम अकाल मृत्यु की वजह से लगाते हैं। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके लिए उपयोगी रहे। धन्यवाद।